देखो अगर मैं इस बैंड को खींचता हूँ तो इसकी लेंथ तो बढ़ती है लेकिन इसकी विड्थ कम भी हो जाती है। देखो विड्थ कम हो जा रही है, अभी ये मोटा था अभी ये पतला हो जाता है। तो यही ऐसे ही कुछ होता है, हम फोर्स लगाते हैं, मान लो हमारे पास ये ओरिजिनल साइज थी, इसको मैंने इस तरफ खींचा तो हमारे पास सिर्फ इस डायरेक्शन में इलोंगेशन आ जाना चाहिए था, लेकिन कुछ भी उसके internal depending upon the property of the material ऐसा कुछ होता है कि भाई वॉल्यूम कांस्टेंट रहे या फिर वो उतना एक्सपैंड नहीं हो सकता, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन और कंडीशन, वो मटेरियल कैसा है उसकी प्रॉपर्टी होती है कि जितना स्ट्रेन इस डायरेक्शन में होगा उसका ही एक रेशियो ऑफ स्ट्रेन इस डायरेक्शन में होता है। तो इसमें देखो मैं दो चीज़ें बोल सकता हूँ। पहली बात तो इस दिशा में जो हमारे पास स्ट्रेन हुआ है, स्ट्रेन हो जाएगा एक ही है, है ना, this will be strain. Strain की वैल्यू कितनी हो जाती है, स्ट्रेन की वैल्यू होती है delta L divided by L. और यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर भी कुछ स्ट्रेन देखने को मिलता है, यहाँ पर देखो इस तरीके से इसका भी वैल्यू कम हो गई है। इसको हम बोलते हैं स्ट्रेन, कौन सा बोलेंगे, ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स और लेटरल स्ट्रेन। ये क्या था हमारा लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, इसको हम बोलेंगे दिस इज लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। अच्छा एक बात बताओ, हमारे पास इस डायरेक्शन में तो हमने लिख दिया इसकी value delta L divided by L, यहाँ पे ट्रांसवर्स या लेटरल स्ट्रेन को किस तरीके से लिख सकते हो? देखो अगर ये एक सिलेंडर है तो इसका कुछ रेडियस रहा होगा, है ना, आर से वो हो गया है अब आर माइनस डेल्टा आर, वो वैल्यू कम हो रही है। तो यहाँ पे जो आप एप्सिलॉन ट्रांसवर्स लिखते हो उसकी वैल्यू आती है minus delta R divided by original dimension which was R. तो हमारे पास एक रेशियो होता है जो कि उस मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, उसे poisson's ratio, जिसको आप न्यू से भी डिनोट कर सकते हो, is equal to lateral strain divided by longitudinal strain. इनकी वैल्यूज़ अगर मैं रख दूँ तो देखो न्यू की जो वैल्यू जाती है, लेटरल स्ट्रेन क्या है, लेटरल स्ट्रेन होता है हमारे पास ट्रांसवर्स स्ट्रेन या लेटरल स्ट्रेन एक ही बात है, minus delta R upon R, तो minus delta R upon R divided by longitudinal strain, उसकी वैल्यू आ जाती है डेल्टा एल डिवाइडेड बाई। अब इसकी वैल्यू फील लेने की कोशिश करते हैं। मान लो हमारे पास कोई ऐसा मटेरियल है उसमें फ़र्क ही नहीं पड़ता, मैं यहाँ पर कितना भी इसमें स्ट्रेन दूँ यहाँ पे कोई भी स्ट्रेन नहीं आएगा। उस केस में हम क्या बोलते हैं कि ट्रांसवर्स या लेटरल स्ट्रेन की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। जैसे ये वाली वैल्यू ज़ीरो होगी poisson's ratio ज़ीरो आ जाएगा। और एक्चुअली हमारे पास एक ऐसा मटेरियल एग्जिस्ट करता है जिसकी वैल्यू poisson's ratio की वैल्यू ज़ीरो होती है, वो होता है हमारा कॉर्क। ठीक, कंक्रीट की अगर हम बात करें, कंक्रीट उसके लिए poisson's ratio की जो वैल्यू होती है वो पॉइंट वन से लेकर के पॉइंट टू के बराबर होती है। और डिपेंडिंग अपॉन क्या मटेरियल है हमारे पास अलग अलग वैल्यूज़ यहाँ पर हो सकती हैं। इसमें क्वेश्चंस किस तरीके आते हैं वो भी देख लेते हैं।
What is the Poisson's ratio for incompressible solids for small values of strain? अब इसको किस तरीके से अप्रोच किया जाएगा? बेसिकली यहाँ पर इसको एक तो आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि this we are talking about a rod, ठीक है। अब एक रॉड की बात हो रही है, तो यहाँ पर अगर मैं इसको खींचता हूँ इस तरीके से, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है डेल्टा एल, यहाँ पर हमें कुछ देखने को मिलेगा डेल्टा आर। पहली बात तो यहाँ पर अप्रोच कैसे किया जाएगा, volume is equal to constant हो जाएगा ना, वॉल्यूम इनकम्प्रेसिबल बोला गया है यहाँ पर, इनकम्प्रेसिबल, तो volume is equal to constant. अब वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम होता है हमारा pi r square into L is equal to constant. अब यहाँ पर अगर मैं इसमें वो एरर कैलकुलेशन वाली इक्वेशन लगा दूँ तो मेरे को वैल्यू क्या मिलती है, आर की पावर टू है तो यहाँ पे मुझे मिलता है two delta R divided by R plus L की पावर यहाँ पे वन है तो इसीलिए plus one delta L divided by L will be equal to zero, क्योंकि यहाँ पे कांस्टेंट है तो वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। यहाँ से आपको poisson's ratio मिल जाएगा। poisson's ratio होता क्या है, आ, वो होता है lateral strain upon longitudinal strain. Lateral strain upon longitudinal strain. Lateral strain क्या हो जाएगा, minus delta R upon R की वैल्यू जाएगी minus delta R divided by R divided by longitudinal strain, उसकी वैल्यू कितनी है delta L divided by L, और इस जगह से आप इसकी वैल्यू एक्चुअली निकाल सकते हो, उसकी वैल्यू आ जाती है plus one by two, point five is our correct answer. इसको फील करने की कोशिश करते हैं, अगर हमने इसको यहाँ पर फोर्स लगा करके खींचा और इस डायरेक्शन में एप्सिलॉन की वैल्यू लेट से आ जाती है पॉइंट वन, तो यहाँ पर ये जो छोटा होगा उसका जो एप्सिलॉन ट्रांसवर्स है उसकी वैल्यू होनी चाहिए पॉइंट ज़ीरो फाइव, तभी इस सॉलिड का जो भी वॉल्यूम था वो मेंटेन रहेगा। अगर ये ज़्यादा पिचक गया ऐसे तो वॉल्यूम फिर कम हो जाएगा, अगर वो कम पिचका तो वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा। वॉल्यूम कांस्टेंट रहना है तो इन दोनों का रेशियो यही आना चाहिए, और वही हमने यहाँ पर वॉल्यूम को कांस्टेंट करा करके कैलकुलेट कर लिया। A uniform wire is subjected to longitudinal tensile stress of इतना. If the overall volume change in the wire is 0.02%, the fractional decrease in the radius of the wire is close to. Fractional decrease पूछा है पहली बात तो, और यहाँ पे परसेंटेज में नहीं पूछा है, लेकिन कुछ वैल्यू हमें परसेंटेज में दी है, तो या तो सबको परसेंटेज में रखो आप या फिर सबको फ्रैक्शनल वैल्यू में रख लो। तो आंसर फ्रैक्शनल में पूछा है तो हम सब कुछ फ्रैक्शनल में लेके आएंगे। हमको क्या बोला गया है, overall volume change is point zero zero two, तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे delta V upon V is equal to point zero two percent, या फिर इसी को मैं लिख सकता हूँ point zero two upon hundred, या फिर ये वैल्यू हो जाती है two into ten raise to power minus four.
अब समझो इस चीज़ को, वॉल्यूम बढ़ भी सकती है कम भी हो सकती है। यहाँ पे ये वैल्यू पॉजिटिव आई है, क्वेश्चन में ही पॉजिटिव दी गई है। ऑल राइट, हमारे पास एक वायर था इस तरीके से, उसको खींचा गया है तो उसकी लेंथ में भी कुछ चेंज हुआ होगा, उसके रेडियस में भी कुछ चेंज हुआ होगा, लेकिन वॉल्यूम चेंज हुई है तो उसमें फॉर्मूला हम फिर से एरर कैलकुलेशन वाला यूज़ करेंगे। वॉल्यूम क्या होती है, पाई आर स्क्वायर एल। यहाँ पर हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा delta V upon V is equal to two delta R upon R, क्योंकि आर की पावर टू है, एल की पावर क्योंकि वन है, तो यहाँ पे आ जाएगा plus delta L divided by L. Delta V by V हमें दिया हुआ है क्वेश्चन में, उसकी वैल्यू यहाँ पर हमें दी हुई है। ये हमें पता करना है डेल्टा आर अपॉन आर, है ना, यही तो पूछना, fractional decrease in the radius and delta L upon L, ये क्या होता है, ये हमारे पास यहाँ पे एप्सिलॉन होता है। एप्सिलॉन तो हम पता कर सकते हैं कैसे, फोर्स लगाएंगे तो उससे हमारे पास टेंसाइल स्ट्रेस के कारण हमारे पास स्ट्रेन आ जाएगा। अब वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। करेक्ट आंसर है डी। हमारे पास जो स्ट्रेस है, टेंसाइल स्ट्रेस कितनी दी हुई है, five into ten raise to power seven is equal to five into ten raise to power seven. ये क्या होता है, ये होता है यंग्स मॉडुलस इंटू एप्सिलॉन। हमारे पास एप्सिलॉन की वैल्यू हो जाती है five into ten raise to power seven divided by Young's modulus है two into ten raise to power eleven, which is equal to, ये कट क्या हो जाता है two point five into ten raise to power minus four. And epsilon क्या होता है, एप्सिलॉन होता है delta L divided by L. अब हमें ये पता है, ये पता है, तो ये तो मैं पता कर ही सकता हूँ। यहाँ से मुझे पता चलता है two delta R upon R is equal to, ये वैल्यू कितनी थी, two into ten raise to power minus four is equal to two into ten raise to power minus four minus, अब ये वाला उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, minus two point five into ten raise to power minus four. इसकी वैल्यू आ जाती है कितनी, point five into ten raise to power minus four. और यहाँ से हमारे पास delta R divided by R की वैल्यू आ जाती है point five divided by two into ten raise to power minus four into ten raise to power minus four, यानी कि आ जाता है two point five into ten raise to power minus five. अच्छा, ये वाली वैल्यू नेगेटिव आ रही है, नेगेटिव आ रही है, नेगेटिव आ रही है, तो हमसे फ्रैक्शनल डिक्रीज़ ही पूछा था, तो हमारे पास एक्चुअली डिक्रीज़ आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी होने वाला है। बहुत ही अच्छा ये भी सवाल हो गया, एरर कैलकुलेशन और ये सब चीज़ें हमें आनी चाहिए। बल्क मॉडुलस, देखो हमारे पास कोई भी ऑब्जेक्ट होती है उसका कुछ वॉल्यूम होता है। मान लो इसका वॉल्यूम है वी, अगर यहाँ पर प्रेशर पी है तो एटमॉस्फेयर में कुछ तो प्रेशर है इस वक्त, उसके ऊपर प्रेशर पी है, वॉल्यूम है वी। अगर मैं इसके ऊपर एक्स्ट्रा प्रेशर ऐड कर दूँ डेल्टा पी इस तरीके से, इसका वॉल्यूम थोड़ा सा कम हो जाता है, वॉल्यूम में जो चेंज आता है वो कुछ कम हो जाता है, V माइनस डेल्टा वी यहाँ पर हो जाता है। यहाँ पर अगेन हम लिखेंगे stress is equal to E times strain. अब यहाँ पर स्ट्रेस की जगह एक्चुअली मुझे लिखना होता है प्रेशर। यहाँ पे मैं लिखूँगा मैंने एक्सेस प्रेशर कितना लगा दिया, विल बी इक्वल टू, इस बार हमारे पास मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की जगह हम बल्क मॉडुलस का यूज़ करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय हमारा वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन यहाँ पर यूज़ होगा। वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन की वैल्यू हो जाएगी minus delta V upon original हमारे पास जो भी डायमेंशन था वी। माइनस क्यों है? क्योंकि प्रेशर बढ़ाते हैं तो हमारे पास वॉल्यूम कम होता है, यानी डेल्टा वी पॉजिटिव है, तो हमें यहाँ पर एक्चुअली इसकी वैल्यू पॉजिटिव चाहिए थी, इसलिए हमने यहाँ फॉर्मूले में ही माइनस इस तरीके से लगा दिया है। इसी को आप रीअरेंज करोगे तो आपको दो वैल्यू मिल जाती हैं। पहली बार delta P is equal to minus of B delta V upon V, या फिर आप लिख सकते हो bulk modulus B is equal to minus of V delta P upon V. अब बल्क मॉड्यूलस की फील लेने की कोशिश करो। अगर मैं बोलता हूँ कि मेरे पास ये जो ऑब्जेक्ट है वो बहुत ज़्यादा उसका बल्क मॉड्यूलस है, इसका मतलब थोड़े से same amount of volume change के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा, यानी कि उसका बल्क मॉड्यूलस ज़्यादा है। इस तरीके से आप फील ले सकते हो, जिसका बल्क मॉड्यूलस ज़्यादा होगा उसको कंप्रेस करना उतना ही मुश्किल हो जाएगा, है ना। तो इसीलिए हमने एक और टर्म भी डिफाइन करी हुई है, वो होती है कंप्रेसिबिलिटी। कंप्रेसिबिलिटी को सी से भी डिनोट किया जाता है। जिसका बल्क मॉडुलस ज़्यादा होता है वो कंप्रेस करना उतना ही मुश्किल होता है, तो कंप्रेसिबिलिटी एक्चुअली वन अपॉन बी के ही बराबर होती है, इसको भी आप याद रख सकते हो। अब इस पर क्वेश्चंस किस तरीके के पूछे जा सकते हैं, या तो इसको हम गैसेस में देखेंगे कि गैसेस में किस तरीके से आप उसको कंप्रेस करते हो, बल्क मॉडुलस का वहाँ पर क्या काम होता है, फिर उससे आप साउंड की वेलोसिटी निकाल सकते हो। या फिर कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं, एक बॉल को आपने फेंक दिया समुद्र के अंदर, वहाँ पे उसके ऊपर एक्सेस प्रेशर आया तो उसके कारण उसमें चेंज इन वॉल्यूम कितना आने वाला है, इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं। गैसेस में भी पहले देख लेते हैं आइसोथर्मल। आइसोथर्मल आइसोथर्मल में PV is equal to constant होता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसी को डिफ्रेंशिएट कर लो। इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो P D V plus V D P की वैल्यू आ जाती है ज़ीरो। यहाँ से आप निकाल सकते हो minus V D P upon D V, है ना। ये इसको आप दूसरी तरफ ले जाओ, डी वी को दूसरी तरफ ले जाओ, ये जो वैल्यू आ जाती है वो एक्चुअली पी के बराबर बचती है ना। This is equal to bulk modulus which is equal to P. तो आइसोथर्मल प्रोसेस अगर कहीं हो रहा है तो वहाँ पे बल्क मॉड्यूलस की वैल्यू पी के ही बराबर हो जाती है। सिमिलरली हमारे पास गैसेस में लेट से कोई पॉलीट्रोपिक प्रोसेस है, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में क्या होता है, पीवी की power x is equal to constant होता है, पीवी की power x is equal to constant. Same चीज़ आप यहाँ पे करोगे तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, delta P upon P plus x times delta V upon V will be equal to zero. इस बार हमने दूसरी अप्रोच लगा ली है ना, करना आप डिफ्रेंशिएट करके करोगे तो भी तो सेम ही आ जाएगा। यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ हमारा जो बल्क मॉडुलस होता है वो होता है minus V delta P upon delta V, उसकी वैल्यू यहाँ से हो जाती है minus V delta P upon delta V, उसकी वैल्यू हो जाती है एक्स टाइम्स पी। ये हमारे पास बल्क मॉड्यूलस पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में आ जाता है। अगर हमारे पास एडियाबेटिक केस होता है, है ना, for adiabatic process, adiabatic process में क्या होता है, पीवी की power gamma is equal to constant होता है। तो आप बेसिकली एक्स को गामा से रिप्लेस कर दोगे तो उस केस में बल्क मॉड्यूलस की वैल्यू हो जाती है गामा टाइम्स। तो हमारे पास गैसेस में तीन ये चीज़ें हैं जो हमें याद रखनी है। बेसिकली आपको ये याद रख लो, पीवी की पावर एक्स कांस्टेंट होता है तो बल्क मॉड्यूलस की वैल्यू एक्स टाइम प्रेशर के बराबर होती है, उससे आप बाकी ये भी निकाल पाओगे। इसके कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं हम। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड का ये छोटा सा वीडियो, एक छोटा सा पार्ट है, एक छोटे से क्यूट से क्रैश कोर्स का, जहाँ पर 40 दिन में हमने पूरी की पूरी physics कंप्लीटली कवर कर लिया with all possible concepts and उनके जितने भी इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं सब कुछ उसमें है। आ जाओ, उसको स्ट्रक्चर तरीके से पढ़ो, दो दो घंटे की बस क्लासेस हैं, आप एक्चुअली इसको आसानी से फॉलो कर सकते हो और आपका कुछ भी मिस नहीं होगा। साथ में Colourful Notes भी आपको मिलते हैं, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन. साथ में मेरे Vlogging Channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज़रूर देखो। पढ़ाने के अलावा मैं क्या करता हूँ वो सब चीज़ें भी ज़रूर देखना। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ कुछ ना कुछ कमेंट ज़रूर करो, कुछ भी कमेंट कर दो, पर कर दो ताकि यूट्यूब में थोड़ा ऊपर आए हमारा ये जो चैनल है। हम मिलेंगे कल, बाय बाय।